आखिर भारत में भी खगोल शास्त्र आया ना तो कब आया, तो इसका इतिहास बहुत पुराना है और एक बहुत ही महान जो खगोल शास्त्री हैं उनके बारे में हम आपको बताएंगे कि जो आज जितनी घटना घट रही है ना उनके द्वारा ही बताई गई है, एकदम उनके कहीं न कहीं से पूरी तरह से एकदम सेम है। आखिर उनका नाम क्या है, ये सारी चीज़ें आपको मात्र दो से तीन मिनट में आपको पूरी तरह से देखने को मिल जाएगी। प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिए और आप भारत में जो खगोल शास्त्र astronomy है उसकी शुरुआत कैसे और क्यों हुई थी, ये सारी चीज़ें आपको इसमें जानने को मिलेगी। तो देखिए, पहली बात तो प्रैक्टिस जो हुई थी astronomy की एंशिएंट India में ऋग्वेद, ऋग्वेद में हुई थी 4000 ईयर्स एगो। 4000 साल पहले जो है ऋग्वेद में इसकी जो प्रैक्टिस शुरू हो गई थी कि वास्तव astronomy भारत में शुरुआत हो गई। aryabhatt नाम के जो एक खगोल शास्त्री हैं जिनका नाम क्या है aryabhatt, बहुत ही बड़ी जानकारी उन्होंने उस समय दे दी। 23 ईयर्स में उन्होंने कितनी बातें बताई थी वो अच्छे तरह से देख लीजिए। 23 साल की एज में उन्होंने अपना एक मतलब बुक लिखा, उसका नाम था आर्यभट्टिया। और ये 23 साल की एज में aryabhatt ने अर्थ के बारे में वो छह बातें बताई जो कि आज अर्थ के बारे में पूरी तरह से सही मालूम होती है। आखिर वो छह बातें कौन-कौन सी हैं एकदम अच्छे से देख लीजिए। पहली बात उन्होंने बताया था कि डायमीटर जो अर्थ का लगभग 1050 योजन होता है, जब हम लोग किलोमीटर में कन्वर्ट करते हैं लगभग इसी के बराबर आता है जो आज वास्तव में डायमीटर है किसका, अर्थ का। था। दूसरा बात, अर्थ एज अ स्फीयर, इन्होंने क्या बताया कि अर्थ क्या है, एक स्फीयर है, स्फीयर है भी ना, स्फीयर थ्री डी शेप का है और अर्थ जो है अपनी, तीसरी बात बताई थी, अपनी एक्सिस पर घूमता है, यानी अर्थ अपनी एक्सिस पर घूमता है, बिल्कुल इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, एक्सिस पर घूमता है। और इसका पीरियड जो होती है एक्सिस का 23 घंटे छप्पन मिनट चार दशमलव एक सेकेंड। उन्होंने क्या बताया था, 23 घंटे छप्पन मिनट और चार दशमलव एक सेकेंड का समय लगता है जो अपनी एक्सिस पर घूमने के लिए। सन के अराउंड घूमने की बात नहीं कर रहे हैं, अपनी एक्सिस पर, अपने एक्सिस में जानते हैं 24 घंटे में आप अब इस समय 24 घंटे है, तो उस समय जो उन्होंने बताया था 23 घंटे छप्पन मिनट 4.1 सेकेंड में एक मतलब अपने एक्सिस पर वो रोटेट कर जाती है, घूम जाती है। तो ये हो गया। और उन्होंने बताया था सोलर इक्लिप्स और लूनर इक्लिप्स के बारे में कि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण कैसे लगता है। उन्होंने बताया था कि जब सूरज और मतलब पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है तो जो है चंद्रमा की छाया जो है पृथ्वी पड़ती है तो सूर्य ग्रहण लगता है, और जब जो है सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है तो सूर्य ग्रहण लगता है, और जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है तो जो है चंद्र ग्रहण लगता है, यानी चंद्र पर सन की छाया जो है पूरी तरह से नहीं पड़ पाती। तो उस समय aryabhatt ने चार सौ जो है निन्यानवे सी में ये सारी बातें बता दी थी, जो हम सोचे कि आपको बताना ज़रूरी है क्लास एट्थ के हिसाब से। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे कि aryabhatt ने कितनी कितनी बारे में बताया था। वीडियो को अच्छा लगा हो शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, क्योंकि जो है हमारा मोटिवेशन भी बना रहे। तो all of you very very thanks कि आपने अंत तक वीडियो को देखा। Thank you.